मेरे साथ मोहन यादव है, मध्य प्रदेश के सीएम। मोहन जी, आपका अभिनंदन है। आपने तो उनतीस में से एक भी सीट कांग्रेस के खाते में नहीं जाने दी मोहन यादव।
जी नमस्कार। ये माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कार्यकुशलता है। जनता में, मध्य प्रदेश की जनता में मोदी जी का प्रभाव है। हमारी सरकार में माननीय मोदी जी के आशीर्वाद से पिछले समय जो हमने काम किए और संगठन की एकजुटता के साथ, ये जनता के बीच माननीय मोदी जी के मैजिक का कमाल है।
मोदी जी के मैजिक का कमाल है, लेकिन ये मैजिक मध्य प्रदेश में तो चला, लेकिन उत्तर प्रदेश में नहीं चल पाया, महाराष्ट्र में नहीं चल पाया। कैसे देखते हैं आप?
मध्य प्रदेश वो स्थान है जहां जनसंघ के जमाने से भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा का जड़ तक, जनता के घरों तक, दिलों तक अपने आप असर रहता है।
जी।
और हमको ये आनंद है कि माननीय नड्डा जी के नेतृत्व में और माननीय मोदी जी के नेतृत्व में, माननीय अमित जी के नेतृत्व में हमने प्लान किया और उसका पूरा लाभ मिला हमको नीचे तक।
लेकिन लेकिन मेरा वही सवाल है कि मध्य प्रदेश में लाभ मिला, लेकिन मध्य प्रदेश की सीमा के साथ ही उत्तर प्रदेश लगता है, वहां लाभ नहीं मिला, ऐसा क्या हो गया? महाराष्ट्र में लाभ नहीं मिला, वहां पे भी आपकी सीमा थोड़ी लगती है।
अब मैं तो मध्य प्रदेश की बात कहूंगा। मैं मैं मैंने ये कहा कि हमने उनके निर्देशों के आधार पर जो रचना बनाई थी, कुछ हमने प्रयोग भी किए थे, वो उसका लाभ भी मिला है। और जनता के बीच में जैसे मैंने कहा कि माननीय मोदी जी के काम को ठीक से पहुंचाने के साथ सरकार और संगठन की एकजुटता हमने की नीचे अपने प्रत्येक जिले के अंदर, प्रत्येक विधानसभा के अंदर। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हमारी अपनी मध्य प्रदेश का ट्रैक रिकॉर्ड दो बार से 2014 में हम 27 सीट जीते थे, 2019 में हम 28 सीट जीते थे। तो इस बार हमने हमारा पुराना बरकरार रखते हुए दो हज़ार उनतीस में, चौबीस में उनतीस की उनतीस सीट जीते थे।
मैं मैं वही पूछ रहा हूं कि मध्य प्रदेश, आप मेरे सवाल का या तो जवाब देना नहीं चाह रहे या अवॉइड कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं कि उनतीस में से उनतीस मध्य प्रदेश में तो मोहन जी आप लोगों की आ गई, लेकिन महाराष्ट्र में नहीं आई, उत्तर प्रदेश में जो आपको क्या लगता है, क्योंकि आप संगठन के आदमी हैं, इसलिए मैं आपसे ये प्रश्न पूछ रहा हूं।
नहीं नहीं देना देना नहीं।
अब देखिए, नीतीश जी अपनी डिमांड रख रहे हैं, चंद्रबाबू नायडू अपनी डिमांड रख रहे हैं, जयंत चौधरी की अपनी मांग है, चिराग पासवान की अपनी मांग है, तो मतलब bjp से भी डिमांड करी जा रही है कि ये दीजिए तो समर्थन देंगे, ये फलानी चीज मंत्रालय दीजिए तो समर्थन मिलेगा। तो कमी कहां रह गई उन दोनों राज्यों में, आपको क्या लगता है?
देखिए, अब देखिए, मेरा तो इतना ही कहना है कि मैं अपने राज्य की बात अगर मैं करूंगा तो मुझे ऐसा लगता है कि हमने एकजुटता के साथ बहुत ताकत से लड़े थे और मोदी जी का नाम इतना बड़ा था कि हम जीते थे। बाकी राज्यों के लिए चूंकि चुनाव पूरे संपन्न हो गए और स्वाभाविक रूप से हमारा जीवन संगठन है, हमारे माननीय नड्डा जी, माननीय अमित जी, माननीय पीएम साहब और बाकी वरिष्ठ पार्लियामेंट्री बोर्ड है, वो उसका समीक्षा करेंगे। अब तो परिणाम आ चुके हैं, इसलिए अब कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आने वाले समय में ये जहां जहां चूक हुई उसको भी दूर करने का प्रयास करेंगे।
जी जी मोहन यादव जी, बड़े ऐतिहासिक मार्जिन भी रहे हैं। शिवराज सिंह चौहान का मार्जिन अच्छा रहा है, आपके इंदौर के कैंडिडेट का अच्छा मार्जिन रहा है, छिंदवाड़ा आप लोग जीते हैं जो कि कांग्रेस का बड़ा स्ट्रांग होल्ड था। फॉर्मर सीएम दिग्विजय सिंह को झटका लगा है, वो अपना चुनाव हार गए हैं।
के लिए अब अमित जी,
जी
अमित जी आपको बताना चाहूंगा कि हमारी 29 सीट में से क्रमशः अगर बता दूं तो हमारी पहली विजय 11 लाख मतलब लगभग पौने बारह लाख वोट से इंदौर की है।
जी, वहां तो कैंडिडेट ही नहीं था ना, वहां तो मतलब कांग्रेस का कैंडिडेट ही चला गया था,
और नहीं नहीं, कैंडिडेट 11 कैंडिडेट थे, 11।
बीएसपी का था
मेरी बात तो समझे, बीएसपी का हो या किसी का भी कैंडिडेट तो था ना, या नहीं था, ऐसा नहीं था।
जी।
लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ एक कांग्रेस ने बड़ी गलती की कि उनने नोटा को प्रत्याशी बनाया जो काउंटिंग में नहीं आता है। अब ये कांग्रेस को विचार करना आगे हमारे लिए तो मुद्दा नहीं है आज कि वो अपने सेकंड पे नोटा को ला करके उनने एक तरह से नकारात्मकता दिखाई। अब तीसरी बात बताना चाहूंगा कि हमारी यहाँ जैसे विदिशा सीट है, इस विदिशा सीट पे भी माननीय स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी से लगा के सुषमा स्वराज तक, और माननीय अभी हमारे पांच बार से माननीय माननीय श्रीमान शिवराज सिंह जी चौहान भी वहां से सांसद रहे हैं। तो छह लाख से सुषमा जी यहाँ विधानसभा से लोकसभा जीती थी और अभी साढ़े आठ लाख से आठ लाख इक्कीस हजार से माननीय शिवराज सिंह जी चौहान जीते। पांच से ज्यादा सीट ऐसी जहां हम पांच पांच लाख से जीते हैं।
बड़े मार्जिन है मध्य प्रदेश में,
और एवरेज अगर हम देखें तो हाँ, अब मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एवरेज हमारी 25 में से उनतीस में से 25 सीट एक लाख से ज्यादा वोटों से जीते हैं और चार लगभग जो चार सीट है वो भी हम पचास हजार से पिचासी हजार के वोट से जीते हैं। तो एक भी सीट हमारी पचास हजार वोट से कम से जीतने वाली एक भी नहीं है।
लेकिन वहां पर पांच पांच लाख की जीत हो रही है और बगल में उत्तर प्रदेश है, वहां पर पार्टी स्ट्रगल कर गई। आपको हैरानी नहीं हुई उत्तर प्रदेश का नंबर देखकर? हैरानी नहीं हुई महाराष्ट्र का नंबर देखकर?
देखिए, मैंने फिर कहा कि ये
मैं as as a BJP leader आपसे पूछ रहा हूं ये बात।
नहीं नहीं, अब देखो, मैं तो आपकी बात समझ रहा हूं कि ये जो चुनाव ये पूरा हम देखेंगे तो ये निश्चित रूप से विचार का विषय तो रहेगा। आप ये समीक्षा में आएगा ना धीरे धीरे। आज क्या जिस पे अपन क्या टिप्पणी करेंगे, जो रिजल्ट आया वो सामने है, कहाँ चूक हुई, क्या गलती हुई, कैसे और आगे बढ़ाना था।
और सरकार सरकार मोदी ही बनाएंगे, ये स्पष्ट है,
क्यों नहीं बनाएंगे मोदी जी? नहीं, मोदी जी के नाम पे नाम पे सरकार बनी तो मोदी जी के नाम पे नहीं बनाएंगे तो किसके, कौन बनाएगा बताओ? nda के नेता मोदी जी है। और यह आजादी के बाद उन्नीस सौ एक बार माननीय नेहरू जी का छोड़ दें तो ये गैर कांग्रेसी सरकार के मुखिया के नाते मोदी जी ने वाकई ये चमत्कार है कि उनके नेतृत्व में जनता का विश्वास पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण देश के चारों तरफ से आया है और nda का जो बहुमत आया है, पूरा देश चाहता, पूरी दुनिया चाहती कि अब मोदी जी फिर तीसरी बार सरकार बनाए और जो तय हो चुका है अब उस पर कोई प्रश्न का विषय नहीं है, कहीं कोई कोई if and buts नहीं उस पर, वो कोई लेकिन नहीं है, कोई लेकिन नहीं है।
तो सरकार bjp ही बनाएगी आप कह रहे हैं। लेकिन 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 कांग्रेस कांग्रेस राहुल गांधी राहुल गांधी ने बोला,
ये राहुल गांधी जी के लिए सोचने का विषय है कि उनके रहते रहते उनकी सरकार गई उनके सामने लगातार तीसरी बार इतनी बुरी पराजय हुई। ये कांग्रेस विचार करे ना, कांग्रेस के सामने आज इतनी बुरी स्थिति बनी है और कांग्रेस अपनी सरकार न बनाने के साथ पूरे इंडिया बीस गठबंधन के मित्रों के साथ मिलकर भी अगर अकेली भाजपा को पराजित नहीं कर पाई तो कांग्रेस का विषय है, वो अपना आत्मावलोकन करे, अब वो अपने विचार करे ना।
लेकिन राहुल,
अब उसके मामले में भी अगर वो उनकी आप आज बात कर, उनसे हमसे क्या तुलना हो सकती है?
लेकिन आप नहीं नहीं,
कांग्रेस को तो ये स्थिति हो गई कि आज अभी देखिए कुछ समय बाद क्या स्थिति बनेगी कांग्रेस की, ये सारे बीस के बीस लोग बिखर के अलग अलग जाने वाले हैं, एक भी साथ में नहीं रहेगा इनके, क्योंकि उनकी एक
ये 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 आप बड़ा दावा कर रहे हैं, ये आप बड़ा दावा कर रहे हैं कि india alliance ही बिखर जाएगा, लेकिन राहुल गांधी कह रहे हैं कि मॉरल विक्ट्री नहीं, ये हमारी मॉरल विक्ट्री है क्योंकि नरेंद्र मोदी को अपने बूते बहुमत नहीं मिला है।
जी। मे, मेरा कहना ये
मॉरल विक्ट्री है, सिद्धांतिक जीत है।
ये मॉरल विक्ट्री कहने वाले, मेरा ये कहना है, अरे उनके बयान याद कर ले जो उनने सबके बीच कहा था कि चार तारीख के बाद किसी हालत में प्रधानमंत्री मोदी जी नहीं रहेंगे, तो मॉरल विक्ट्री किसकी हुई? बयान किसका झूठा हुआ? बात किसने बोली थी सबके बीच? बोला मैं जवाबदारी से कह रहा हूं किसी हालत में नहीं रहेंगे। आप माफी मांगे सबसे, सबके सामने कि हाँ हमसे झूठ बोला था, हमने जो जितनी बात झूठ कर सकते थे राहुल गांधी वो सब कर ली उनने। उसके बाद भी अगर आप राहुल गांधी की राहुल गांधी की बात को कोई गंभीरता से नहीं लेता, पूरा देश नहीं लेता, एक बार नहीं तीसरी बार के चुनाव में सिद्ध हो गया कि राहुल गांधी जी को राजनीतिक रूप से विचार करना चाहिए कि उनकी बात का वजन क्यों नहीं पड़ता, वो राजनीतिक आकलन क्यों नहीं कर पाते, अपनी पार्टी को जो सौ सीट नहीं दिला पा रहे, ऐसे में वो कहां जाके खड़े होंगे? यह उनके लिए कांग्रेस और कांग्रेस के लोगों के विचार का विषय है। ये हमारी लड़ाई परिवारवादियों से थी और ये परिवारवादियों को जनता ने जवाब दिया है लोकतंत्र के अंदर कि ये ऐसे लोग ऐसी बात करते रहेंगे तो जनता इनको लगातार नकारेगी।
जी मोहन यादव जी, आपके शानदार प्रदर्शन पे, यानी भारतीय जनता पार्टी के शानदार प्रदर्शन पर आपको एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी।
आपने तो इतिहास रच दिया, उनतीस में से उनतीस सीटें जिताकर और छिंदवाड़ा भी हराकर, यानी मैन ऑफ द मैच बन गए आप।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद। जी, बहुत धन्यवाद, बहुत
क्या कहना चाहते हैं, bjp के मैन ऑफ द मैच आप हैं?
बहुत धन्यवाद। नहीं मेरे को नहीं, मेरा ऐसा कुछ नहीं कहना, मैं सामान्य कार्यकर्ता हूं और कार्यकर्ता के नाते से जैसे सबने मेहनत की, मैं अपनी मुख्यमंत्री के नाते मेहनत की है और विनम्रता के साथ जनता ने जो रिजल्ट दिया मुझे इस बात की प्रसन्नता है।
जी।
छिंदवाड़ा हम एक लाख से ज्यादा वोट से जीते और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कांग्रेस के लिए ये एस सी एस टी जिसके बारे में ट्राइबल बेल्ट के बारे में बात की है, हम अपने इस चुनाव में कांग्रेस के ट्राइबल के बड़े नेता जो पूर्व कांग्रेस के अध्यक्ष थे कांतिलाल जी, जो केंद्रीय मंत्री भी रहे, उनको उनके घर में डबल वोट से हराया हमने। पिछली बार वो नब्बे हजार से हारे थे, अब की बार दो लाख से ज्यादा वोट से उनको हराया है। और हमारे अपने विचार पे जो आक्रमण करते थे हमारे यहाँ के वरिष्ठ नेता कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री और बहुत सारी जवाबदारी पे रहे माननीय दिग्विजय सिंह जी, उनको भी हमने अच्छे मार्जिन से एक लाख से डेढ़ लाख से वोटों से हराया है। तो ये एक तरह से यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी का कमाल है।
नहीं, बहुत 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 बड़ी, बहुत मध्य प्रदेश में bjp की बहुत बड़ी जीत है। मैं कहता हूं कि मोहन यादव मध्य प्रदेश के मैन ऑफ द मैच है, यानी सुपरस्टार है, और उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव ने bjp के रथ को रोका है।
जी जी बहुत धन्यवाद,
तो दो यादवों ने, एक ने bjp में, दूसरे ने इंडिया गठबंधन में कमाल कर दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए इस खास मौके पर, इस बड़े दिन पर।
बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
राहुल गांधी की बात को सीरियसली नहीं लेना चाहिए, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे। और जो india alliance के बड़े से लेकर छोटे नेता कह रहे हैं, उनके दावों में, उनकी बातों में दम नहीं है। मोहन यादव पहली बार इलेक्शन के बाद किसी चैनल पर जुड़े, वो News18 है।